बोलिवूड स्टार्स को बड़ी बड़ी शादियों में इंवाइट किया जाता है कुछ स्टार्स तो वहाँ डांस परफॉर्मेंस भी देते हैं जिसके लिए उन्हें चंद मिन्टों में करोडों कमाने का मौका मिल जाता है लेकिन हाल ही में एक सुपर स्टार को एक शादी में 30 मिनट अपेरंस देने के लिए करीब 2 करोड रुपे का शानदार और मालदार ओफर दिया गया जिससे उसने तुरंट रिजेक्ट कर दिया लेकिन क्यूं और कैसे टेक अलोग पद्वाबत के सुपर सकसस के बाद रनवीर सेंग दिपिका पादुकोण और शाहिद कपूर की डिमांद बढ़ गई है ये तीनों अब अपनी अगली फिल्मों की शूटिंग में बिजी है जार रनवीर सेंग की तो बात ही ने लाली है जनाप ने अलाओ दिन खिल्जी के रोल से सबको इंप्रेस किया है अब रनवीर सेंग दिनो बैक टू बैक फिल्मों की शूटिंग कर रहे है फिर आद बोल में भी इनका स्टिंग का चल रहा है फिल्मेकर्स तो इनके आगे लाइन लगा कर खड़े है हर कोई ने अपनी फिल्म का हिस्सा बनाना चौता है और उसी का नतीशा है कि रनवीर सेंग ने अपनी पीस कई गुना बढ़ा ली है जी हाँ, रनवीर सेंग अब एक तुन के लिए सीधे 13 करोड रुपे वसूल करेंगे वही रनवीर सेंग इतने बजी है कि उनके पास अराम करने का भी वक्त नहीं है वो बिना रुके, बिना ठके काम कर रहे हैं और खबर है कि बजी होने कि चोटे रनवीर सेंग ने एक शाहंदार औरमालदार और आफस उकरा दिया है वो भी करीब 2 करोड रुपे का दरसल खबरों की माने तो रनवीर सिंग को एक और द्योगपती के यहाँ शादी में अपीरंस का ओफर मिला था मतलब उन्हें एक शादी में शामिल होना था वो भी सिर्फ आदे घंटे के लिए और सोर्सिस का कहना है कि इसके लिए रनवीर सिंग को करीब 2 करोड रुपे दिये जा रहे थे यानि 30 मिनट की मौझूद्की से रनवीर सिंग दो करोड रुपे कमा लेते लेकिन सोर्सिस की माने तो रनवीर सिंग ने यह ओफर टुकरा दिया है और सोर्सिस का कहना है कि फिलाल वो किसी दूसरी चीज़ों पर ध्यान नहीं देना चाहते इसलिए उन्होंने शारी में शिर्कत करने से माना कर गिया है तो देखा आपने खिल्जी बनने के बाद रनवीर सिंग का स्टादम और स्टार पावर बुलंदियों के शिकर पर पहुच किया है क्यों? सही कहाना Bureau Report, IBC 24 क्यों आपने क्यों आपने